तो प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel SKM study के इस लेटेस्ट वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। प्यारे बच्चों, एक नया सेट आपके लिए 2022 का लेकर आ चुके हैं और इस वीडियो में हम इस पेपर्स का पूरा पूरा सोल्यूशन करने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो को एंड तक देखिए। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि पूरे यूपी बोर्ड में इकलौता चैनल ऐसा है, इस पर आपको पूरे 2022 और 2021 के पूरे सेटों का सॉल्यूशन बताया जा रहा है। जाकर आप होम पेज पर या प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो जो बच्चे नए हैं वो तो सब्सक्राइब कर लें, जो पुराने हैं उसकी कोई बात ही नहीं, वो तो जानते हैं इस चैनल की क्वालिटी। और आप जानते हैं ये चैनल बहुत ही ज़बरदस्त तैयारी करवा रहा है। अगर आप एग्जाम में 90% गेन करना चाहते हो तो हमारे इस कोर्स को ज्वाइन कर लो। दोस्तों, इस कोर्स में आपको क्या मिलने वाला है ये हम पूरी इस वीडियो में चर्चा कर रहे हैं। देखिए, आपको 90% मिलेगा तभी जब आप हर सब्जेक्ट का 7 सेट आप 21 रुपए में लेंगे। अगर एक सब्जेक्ट आप लेना चाहते हैं तो 7 सेट, लेकिन आप तो पांचों सब्जेक्ट पढ़ना है तो बहुत ही कम कास्ट है दोस्तों। आपको 105 रुपये में पांचों सब्जेक्ट मिल जाएंगे। हर सब्जेक्ट के 7 सेट रहेंगे, आपको कुल मिला के 35 सेट में पूरे एग्जाम की तैयारी हो जाएगी। लेकिन अगर आप 2021 ये जो 7-7 सेट मिलेंगे 2022 के मिलेंगे, अगर आप 21 का भी लेना चाहते हैं तो इसमें 15 रुपये और बढ़ा दीजिए, 120 रुपये पेमेंट करना पड़ेगा। 120 रुपये में आपको पूरे एग्जाम की तैयारी 90% दिलाने की गारंटी लेता है SKM study. ठीक है, तो चलिए, अगर आपको इसे परचेज करना है, अच्छा नंबर ले आना चाहते हैं तो इस पर संपर्क करें या हमारे SKM study Telegram channel पर संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों, दूसरी चीज़, अगर इस वीडियो का ये जो ये है, ठीक, इसका अगर PDF पाना चाहते हैं तो हमारे SKM study Telegram पर जा सकते हैं, वहां से इसका पूरा PDF download कर सकते हैं। ठीक है, पूरा PDF आपको मिल जाएगा और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नहीं मिल रहा है तो आप टेलीग्राम अपलोड करके सर्च कर लीजिए, वहां से आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारा फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। अब देखिए दोस्तों, जब आप एग्जाम में बैठोगे तो इस तरीके से बोर्ड की कॉपी मिलेगी। ठीक है, सारा सोल्यूशन हम आपकी बोर्ड की कॉपी में ही कर रहे हैं, किस तरीके से बोर्ड एग्जाम में लिखना है यहाँ पे हम चर्चा कर रहे हैं, बता रहे हैं आपको। दोस्तों, जब आप एग्जाम में बैठोगे ना तो इस तरीके से बोर्ड कॉपी मिलेगी और ये पेपर मिल जाएगा। ऐसे इस कलर का पेपर होगा। क्या करना है, क्या कैसे कॉपी भरना है, इस वीडियो में चर्चा करेंगे। सभी लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों, जब आप एग्जाम में बैठोगे तो आपको कॉपी मिलेगी, खाली कॉपी मिलेगी। अब कैसे भरोगे, देखो सबसे पहले भरना आपको सिखा दे रहे हैं। एक आपको भरना सिखा देने, एक पेज ले लेते हैं यहां से।
देखो ऑलरेडी मैंने पहले से ही भर के रखा हुआ है एक। तो जब एग्जाम में बैठोगे ना तो एडमिट कार्ड में 10 अंक का रोल नंबर रहेगा प्यारे बच्चों। कितने अंक का? 10 अंक का रोल नंबर, 10 अंक का रोल नंबर रहेगा। अब वो रोल नंबर इस तरीके से होगा, देखिए जैसे पिछले 2022 में जो बच्चे पेपर दिए थे उनका रोल नंबर 10 अंक का था, 2023 में कुछ इसी तरीके से होने वाला है। अब ये रोल नंबर कैसे ही भरेंगे, तो यहाँ देखिए परीक्षा का अनुक्रमांक अंकों में सबसे पहले 10 अंक लिखेंगे अंकों में, फिर इसे शब्दों में कैसे लिखेंगे, 2 3 2 5 2 3 5 4 5 0। विषय जो भी होगा यहाँ पे डाल देना। प्रश्न पत्र, हर पेपर में केवल प्रश्न पत्र लिखना है क्योंकि हर सब्जेक्ट में एक ही पेपर होता है। प्रश्न पत्र पर अंकित संकेतांक यहाँ पे भर देना है। ये जो आप हिंदी देख रहे हो संकेतांक, यही वाला संकेतांक आपको इस बॉक्स में भरना है, ठीक। हर पेपर में संकेतांक होता है, जैसे इस देखिए दूसरा पेपर में भी यहाँ पे यह संकेतांक, यही संकेतांक आपको इस बॉक्स में भरना है। फिर परीक्षा का दिन यहाँ पे, परीक्षा तिथि एवं पाली तिथि यहाँ पे डाल देना, डैश करके जो पाली होगा यहाँ पे कर देना, ठीक। केंद्र का नाम जो भी होगा आप यहाँ पे केंद्र का नाम भर देना, जिस केंद्र में आप परीक्षा दे रहे हो उसी केंद्र का नाम यहाँ पे भरना है। तो इतना काम आपको इस कॉपी में करना है, ओके। अब आगे देखो, अब इसे हम पलटते हैं प्यारे बच्चों ऐसे। देखिए पूरे पेपर्स का सोल्यूशन अब हम करेंगे, ठीक है। एक बार फिर से हम आपको बता देना चाहते हैं, एग्जाम में 95% ले आना चाहते हैं तो हमारे कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। मात्र 120 रुपये में अच्छा कोर्स आपको मिल जाएगा, पूरे सब्जेक्ट का मिल जाएगा। और मन लगा के पढ़िए क्योंकि आपकी परीक्षा 16 फरवरी से स्टार्ट होने वाली है, ठीक है। ये अनुमान लगाया जा रहा है 16 फरवरी से, जैसा कि मैंने कल आपको पेपर में दिखाया था कि यूपी बोर्ड अब जो है बहुत ही डेट शीट जारी करेगा। 20 फरवरी के पहले पहले आपकी परीक्षा का डेट, मतलब परीक्षा का जो डेट है वो निर्धारित कर दिया जाएगा। हो सकता है 15 या 16 फरवरी से दो डेट रखी गई है, दोनों में से किसी एक को सिलेक्ट कर देंगे। तो सभी बच्चे अब प्रैक्टिस करें इन सेटों को परचेज करके। 120 रुपये में 2021-2022 के सारे सब्जेक्ट आपको मिल जाएंगे, ठीक। इस नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये आपका पेपर है 2022 का सेट 1, ठीक है, जीए। अब इसका हम सोल्यूशन करेंगे। तो पहला क्वेश्चन है दोस्तों, एक प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में धारा I बराबर I naught sine omega t minus pi by 2 प्रवाहित है। परिपथ के सिरों के बीच प्रत्यावर्ती विभव E बराबर E naught sine omega t लगाया जाता है। परिपथ में व्यय शक्ति P होगी। तो इसमें शक्ति P जो होती है दोस्तों वो क्या होती है, याद रखना शून्य होती है। क्या होती है? शून्य। बहुत ही रिपीटेड क्वेश्चन है, इसे याद कर लेना प्यारे बच्चों।
0 केल्विन ताप पर शुद्ध अर्धचालक होता है। तो याद रखना दोस्तों, 0 केल्विन ताप पर शुद्ध अर्धचालक क्या होता है? याद रखना विद्युत रोधी होता है। क्या होता है दोस्तों? विद्युत रोधी होता है। अगला दोस्तों, we electron volt ऊर्जा वाले इलेक्ट्रॉन से संबद्ध दे ब्रागली तरंग दैर्ध्य लगभग होता है, तो कितना होता है? 12.27 बटे अंडर रूट बी अंगस्ट्राम होता है, याद रखना। परमाणु के अंदर अल्फा कण किस बल के कारण प्रकीर्णित होते हैं? तो याद रखना दोस्तों, नाभिकीय बल के कारण, कूलाम बल के कारण प्रकीर्णित होते हैं। किसके कारण? कूलाम बल के कारण प्रकीर्णित होते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस कॉपी को पलटते हैं, जरा ध्यान देना। एक किरणपुंज वायु में जल में प्रवेश करता है, निम्नलिखित में कौन सा अपवर्तित रहेगा? तो याद रखना दोस्तों, इसमें आवृत्ति जो है अपवर्तित रहती है। ठीक है। अगला है, एक अल्फा कण 15 × 10 घाते 4 न्यूटन प्रतिकूलाम विद्युत क्षेत्र में स्थित है, उस पर लगने वाले बल की गणना कीजिए। अब देखिए यहाँ पे बल की गणना पूरा मैंने किया है, ये देख लीजिए आप, फटाफट इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ठीक है, सारा कुछ दिया, E बराबर दिया है, Q बराबर, F बराबर निकालना था। अब देखिए आगे दोस्तों, अगर हम पूरे क्वेश्चन को पढ़ेंगे ना, आपको समझाएंगे तो बहुत ज़्यादा समय आपका लग जाएगा, इसलिए हम आपसे निवेदन करना चाहते हैं कि आप सभी लोग इस क्वेश्चन को देख लो और याद कर लो कि ये क्वेश्चन एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन है। ठीक, अगला, विद्युत फ्लक्स का क्या आशय है, इसका मात्रक लिखिए। देखिए विद्युत फ्लक्स का क्या आशय है, इसका मात्रक यहाँ पे पूरा लिखा हुआ है, ये पूरा, ठीक, यहाँ पे ये लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। फिर है, आप देखिए इसका बीम मात्रक भी है और बीमी सूत्र भी लिखा हुआ है। फिर दूसरे का ग देखिए, ओमीय एवं अनओमीय प्रतिरोध के लिए वोल्टता V तथा धारा के बीच ग्राफ खींचिए। तो यहाँ आप देखिए, ये आपके लिए ओमी के लिए है ये ग्राफ, और ये अनओमी के लिए ग्राफ है, क्योंकि ओमीय में धारा स्थिर होती है, अनओमीय में धारा बदलती रहती है, इसलिए ग्राफ देखो आगे पीछे ऊपर नीचे है। अब दूसरे के घ की बात करें, दे ब्रागली तरंगदैर्ध्य को गतिज ऊर्जा के पदों में व्यक्त कीजिए। यहाँ पर देखिए दे ब्रागली तरंगदैर्ध्य का जो गतिज ऊर्जा है यहाँ पे पूरा प्रदर्शित किया है, इस तरीके से इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिर दूसरे का अंगा, दूसरे के अगर अंगा की बात करेंगे मेरे प्यारे बच्चों, तो यहाँ पर ये पूरा है, एक उत्तल लेंस के प्रत्येक वक्र पृष्ठ तल की त्रिज्या 20 सेंटीमीटर तथा लेंस के माध्यम का अपवर्तनांक 1.5 है। यदि लेंस को निम्नलिखित चित्र में AB के अनुदिश काट दिया जाए तो प्रत्येक नए लेंस की फोकस दूरी कितनी होगी। ठीक, तो यहाँ पर देखिए ये सारी कुछ फोकस दूरी ये बराबर 40 यहाँ पे सिद्ध किया गया, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर अब देखिए दूसरे का च, दूसरे के च की बात करें मेरे प्यारे बच्चों, एक उत्तेजित हाइड्रोजन परमाणु के इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा -3.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ईवी है। इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग ज्ञात कीजिए। दिया गया है कि एनवी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा -13.6/n² electron volt है। तो दूसरे का च का ये पूरा उत्तर यहाँ पे लिखा हुआ, फटाफट इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर आगे बढ़ेंगे। अब आ जाते हैं तीसरे क्वेश्चन में। तीसरे क्वेश्चन में जरा ध्यान देना मेरे प्यारे बच्चों, हमारा तीसरा क्वेश्चन है, एक अल्फा कण 15 × 10⁴ न्यूटन प्रति कूलाम विद्युत क्षेत्र में स्थित है, उस पर लगने वाले बल की गणना कीजिए। यानी विद्युत क्षेत्र की वैल्यू दी गई है यहाँ पर, ठीक है, ये देख लीजिए तीसरे का क, ठीक है, ये सारा कुछ यहाँ पे दिया हुआ है दोस्तों। तीसरे का क ये है, रदरफोर्ड के अल्फा प्रकीर्णन प्रयोग से प्राप्त निष्कर्ष लिखिए। तो ये देखो रदरफोर्ड का अल्फा का प्रकीर्णन है, यहाँ पे निष्कर्ष ये पूरा दिया हुआ है विथ फिगर, ठीक है ना। चलिए अब आगे देखिए तीसरे का ख। तीसरे का ख में विद्युत चुंबकीय तरंगें, विद्युत चुंबकीय तरंगें क्या होती हैं जरा ध्यान देना। विद्युत चुंबकीय तरंगें की दो विशेषताएं लिखिए। इनके संचरण आरेख खींचकर विद्युत क्षेत्र एक चुंबकीय क्षेत्र अवयव दिखाइए। तो यहाँ पर देखिए विद्युत क्षेत्र के गुण है, ठीक, और ये पूरा अवयव यहाँ पे दिखाया गया है विथ फिगर, इसके माध्यम से आप देख सकते हैं। फिर आ जाइए तीसरे का ग। प्रकाश के किन्हीं दो स्रोतों के मध्य 24 सेंटीमीटर दूरी है, ज्ञात कीजिए कि 9 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले किसी अभिसारी उत्तल लेंस को कहाँ रखें ताकि दोनों स्रोतों के प्रतिबिंब एक ही बिंदु पर बने। तो तीसरे का ग का ये उत्तर है, ये तीसरे का ग का यहाँ पे उत्तर है, स्क्रीनशॉट लेंगे। फिर यहाँ पे है पूरा ये उत्तर। ओके, बहुत ही जबरदस्त है, याद कर लेना, ठीक है। और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आने वाले हैं। अब तीसरे का घ जरा देखिए। तीसरे का घ 800 आंगस्ट्राम तथा 700 आंगस्ट्राम तरंग दैर्ध्य की पराबैंगनी किरणें जब हाइड्रोजन परमाणु पर उनकी मूल अवस्था में डाली जाती है तो उनमें क्रमशः 1.8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट तथा 4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की गतिज ऊर्जा के इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने प्लांक नियतांक का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ पर ये देखिए पूरा प्लांक नियतांक की वैल्यू ज्ञात की गई है, आप स्क्रीनशॉट इसे ले सकते हैं फटाफट सभी बच्चे। ठीक, अब चलिए आगे, अब आ जाते हैं चौथे के क में। प्रकाश तरंगों के व्यतिकरण से आप क्या समझते हैं, व्यतिकरण की शर्तें लिखिए। देखिए व्यतिकरण की शर्तें ये पूरा दिया गया है, स्क्रीनशॉट लेंगे सभी बच्चे। और यहाँ पर है संपोषी विनाशी आवश्यक शर्तें सब लिखी गई हैं ये पूरा, और कुछ इधर भी यहाँ है विनाशी ये। ठीक, अब देखिए अगला नंबर फोर्थ का ख। <coughs> फोर्थ का ये है एक प्रसारण केंद्र से 300 मीटर तरंगदैर्ध्य वाली तरंग प्रसारित की जाती है। एक 2.4 माइक्रोफैराड धारिता वाले संधारित्र उपलब्ध है। अनुनादी परिपथ के लिए आवश्यक कुंडली के प्रेरकत्व का परिकलन कीजिए। तो चौथे का ख, यहाँ पे चौथे का ख ये है, ठीक, और ये है, ये फटाफट आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, यहाँ पे पूरा दिया गया है। फिर आ जाइए चौथे का ग, एक अपवर्ती खगोलीय दूरदर्शी प्रतिबिंब का बनना स्वच्छ किरण आरेख बनाकर समझाइए। तो यहाँ पर देखिए ये आपका चौथे का ग ये है दोस्तों, मैंने पांचवें का ग पढ़ दिया। विद्युत परिपथ संबंधी किरचॉफ का नियम लिखिए, चौथे का ग, ठीक, और ये आपका चौथे का ख है। तो यहाँ पर किरचॉफ का ये पूरा नियम है, फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लेंगे। और ये है, ठीक, किरचॉफ का नियम बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से लिखा हुआ है। चौथे का घ भी देख लेते हैं प्यारे बच्चों। <coughs> चौथे का घ जरा देखना। यल लंबाई की एक तांबे की छड़ बी तीव्रता के एक समान चुंबकीय क्षेत्र में ओमेगा कोणीय वेग से एक सिरे के परितः घूमकर घूर्णन कर रही है। सिद्ध कीजिए कि छड़ के सिरों पर प्रेरित विद्युत वाहक बल E बराबर 1/2 ओमेगा बी एल स्क्वायर है। तो चौथे का घ में यहाँ पे देखो ये पूरा लिखा हुआ है, ठीक, और ये पूरा सिद्ध किया हुआ है, ये है। अब आ जाते हैं चौथे का अंगा में। चौथे के अंगा में बोहर के परमाणु मॉडल के अवगृहीत लिखिए। तो इसमें देखिए चौथे के अंगा में आप अथवा में करके दिया है या 500 इलेक्ट्रॉन चौथे के ये है दोस्तों, ये है प्रकाश वैद्युत प्रभाव, ये चौथे का अंग है। प्रकाश वैद्युत प्रभाव क्या है, इसके नियम लिखिए। तो जरा ध्यान देना, ये देखिए पूरा प्रकाश वैद्युत प्रभाव यहाँ तक लिखा हुआ है, स्क्रीनशॉट लेंगे और फिर आगे यहाँ पर ये पूरा लिखा हुआ है, ठीक। फिर पांचवें का क, अब पांचवें का क देखिए, अब इसमें एक क्वेश्चन और है। पांचवें का क, पांचवें का क ट्रांसफार्मर क्या है, इसकी संरचना के बारे में लिखिए। तो जरा ध्यान देना, पांचवें का क, ये यहाँ पे प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया है, ये है आपके पांचवें का क और ये है पांचवें का ख, ठीक। तो पांचवें का क पहले देख लेते हैं। देखिए ये ट्रांसफार्मर है, पूरा इसका सिद्धांत समझाया गया है किस तरीके से लिखना है एग्जाम में, क्योंकि 3 अंक के क्वेश्चन हैं, ठीक। अब पांचवें का ख देखिए, ये है आपके पांचवें का ख, और क्वेश्चन आपको दिखा देते हैं। तो पांचवें के ख में 2 × 10 पे घाते -10 मीटर त्रिज्या के वृत्ताकार मार्ग पर एक इलेक्ट्रॉन 3 × 10 घाते 6 मीटर पर सेकंड की एक समान चाल से चक्कर लगा रहा है। वृत्ताकार मार्ग के केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र, पांचवें का ख में ये देखिए, फटाफट इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ओके। अब आ जाइए आगे, अब पांचवें का ग, पांचवें का ग जरा समझिए। एक अपवर्ती खगोलीय दूरदर्शी में प्रतिबिंब का बनना स्वच्छ किरण आरेख बनाकर समझाइए। तो ये है आपका पांचवें का ग, पूरा स्वच्छ किरण आरेख यहाँ पे समझाया गया है, फटाफट आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। पांचवें का घ देखिए, पूरा पेपर्स का सोल्यूशन कर रहे हैं प्यारे बच्चों, इस तरीके का सोल्यूशन आपको किसी भी चैनल पे नहीं मिलने वाले हैं। इसलिए जो बच्चे अच्छा नंबर ले आना चाहते हैं, पूरे यूपी बोर्ड को टॉप करना चाहते हैं, वो हमारे इस कोर्स को ज्वाइन कर लें। मात्र 120 रुपये में 2022-2021 के पूरा सेट मिल जाएंगे आपको, ठीक है। इस नंबर पे पेमेंट करना होगा और यहाँ पे आपके हर सब्जेक्ट के 7 सेट मिल जाएंगे। चलिए आगे देखिए, अब अगला है हाई, यहाँ पे आ जाते हैं दोस्तों पांचवें का घ। एक इलेक्ट्रॉन 500 वोल्ट के विभवांतर से त्वरित किया जाता है, वह कितनी चाल से प्राप्त कर लेगा। तो ये देखिए 5 का घ का ये पूरा प्रश्न है, आप इसका आंसर लिख सकते हैं, ठीक। फिर आ जाते हैं छठवें नंबर में। छठवां नंबर है हमारा, हाइगेंस के तरंग सिद्धांत के आधार पर प्रकाश के परावर्तन के नियम की व्याख्या कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए पूरे प्रकाश के परावर्तन के नियम की व्याख्या की गई, फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और इधर भी है, ठीक। चलिए अब आगे देखिए 7 नंबर क्वेश्चन क्या है, फोटोडायोड की संरचना एवं कार्यविधि का वर्णन कीजिए। तो ये देखिए फोटोडायोड है और संरचना यहाँ पे लिखा गया है, कार्यविधि क्या है ये पूरा दिया गया है। इसका स्क्रीनशॉट लेके आप देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न याद रखना दोस्तों, ये सारे प्रश्न पूछे जाएंगे, रिपीटेड क्वेश्चन है। 8 नंबर देखते हैं, सिद्ध कीजिए कि एक समरूप त्रिज्य चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही कुंडली पर आरोपित बल युग्म टाउ बराबर NIAB होता है। यह प्रतीकों के अपने सामान्य अर्थ हैं। 8 नंबर का ये पूरा उत्तर है, फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और इसका कुछ भाग इधर भी है, ठीक, ये भी है, चौक कुंडली है ये, याद रखना। चलिए अब 9 नंबर में चलते हैं दोस्तों। 9 नंबर और लास्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अन्योन्य प्रेरण क्या अभिप्राय है, अन्योन्य प्रेरण गुणांक की परिभाषा दीजिए। दो समतल कुंडलियों के अन्योन्य प्रेरण का सूत्र स्थापित कीजिए। तो यहाँ पर देखिए ये अन्योन्य प्रेरण है और यहाँ पे पूरा सूत्र यहाँ पे दर्शाया गया है, ठीक। तो फटाफट सभी बच्चे स्क्रीनशॉट लेंगे, ये पूरा यहाँ पे लास्ट है। तो दोस्तों इस तरीके से ये आपका पूरा पेपर्स का सोल्यूशन किया गया। जिन बच्चों को डाउट है वो हमारे इस नंबर से संपर्क कर सकते हैं और अच्छा नंबर ले आना है तो कोर्स को परचेज कर लीजिए, ठीक है। 120 रुपये में आपको 90% दिलाने की गारंटी रखता है हमारा ये चैनल, ठीक है। और आपको सारा कोर्स मिल जाएगा, इस नंबर संपर्क कर सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे वीडियो हम अगले फिर से लेकर हाजिर होंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।